7.62 mm SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल, पड़ने वाली रोकें और उन्हें दूर करने का तरीका सिखाना है। तो सबसे पहले शुरू शुरू का काम, क्लास की गिनती ग्रुपों में बांट, हथियार और सामान का निरीक्षण और बंदोबस्त की कार्रवाई। दोहराई 5.56 mm INSAS राइफल से कितने फायरिंग पोजीशन से फायर किया जाता है? चार पोजीशन से। साइट अलाइनमेंट और साइट पिक्चर में किसकी अहमियत ज़्यादा है? साइट अलाइनमेंट की अहमियत ज़्यादा है। पहुंच। 7.62 mm SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल गैस के सिद्धांत पर काम करने वाला हथियार है और साथ ही हवा से ठंडा होने वाला हथियार है। इस हथियार से हम डायरेक्ट फायर करके ऑफेंसिव या डिफेंसिव रोल में टारगेट को आसानी से इंगेज कर सकते हैं। इससे हम सेमी ऑटोमेटिक और ऑटोमेटिक फायर करके दुश्मन को बर्बाद कर सकते हैं। इसलिए हर फायरर को भरना और खाली करना ही सीख लेना काफ़ी नहीं, बल्कि इसकी चाल और पड़ने वाली रोकों के बारे में जानकारी होना निहायत ही ज़रूरी है, ताकि फायरिंग के दौरान यदि कोई रोक पड़ भी जाए तो फायरर उसे पहचान कर रोकों को दूर कर सके। लेकिन यह तभी संभव है जबकि हर एक जवान ने स्क्वाड पोस्ट ट्रेनिंग के दौरान अच्छी सिखलाई पाई हो। इन्हीं बातों को मद्देनजर रखते हुए सुने सबक का उद्देश्य। 7.62 mm SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल, पड़ने वाली रोकें और उन्हें दूर करने का तरीका सिखाना है। उद्देश्य दोबारा सुने। सिग सात सौ seven point six two M M SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल, पड़ने वाली रोकें और उन्हें दूर करने का तरीका सिखाना है। सबक संबंधी सामान। 7.62 mm SIG सात सौ सोलह assault rifle, magazine, drill cartridge, one by one target, accessory bag, चाल का diagram, metallic board, chalk duster और ग्राउंड शीट या ट्रेनिंग मैट्रेस। भागों में बांट। सबक को दो भागों में सिखाऊंगा। भाग एक seven point six two M M SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल। भाग दो, फॉर इलाज से रोकों को दूर करने का तरीका। यहाँ तक किए गए बयान और कार्रवाई में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल सवाल नहीं तो भाग एक। भाग एक नमूना 7.62 mm SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल। 7.62 mm SIG सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल आठ एक्शन में पूरी होती है। इसको आप बोर्ड पर बने डायग्राम की मदद से समझें। Fire, unlock, extract, cock, eject, feed, load, lock. ये आठ एक्शन हथियार पर किस प्रकार से होते हैं, इसी का नमूना हथियार पर बयान के साथ दूंगा, आप देखें तथा समझें। उस्ताद नीलिंग पोजीशन में बिना बयान के साथ हथियार को खोलें।
चाल बताऊँ उससे पहले चाल में काम आने वाले हिस्से पुर्जों के नाम बताना ज़रूरी समझता हूँ ताकि क्लास को चाल समझने में आसानी हो। चाल में काम आने वाले हिस्से पुर्जों को देखने के लिए क्लास हथियार के नज़दीक स्थान लो। एम्बीडेक्स्ट्रस फायर कंट्रोल सेलेक्टर, इसके तीन पोजीशन होते हैं, सेफ, सेमी ऑटोमेटिक और automatic. Trigger, hammer, primary sear of trigger, firing pin, gas port, gas tube, gas carrier की, bolt, bolt lugs, bolt carrier, cam pin, barrel extension, extractor, bolt का bottom surface, hammer spring, frozen ejector, ejector port, action spring, recoil buffer assembly, magazine का ऊपर वाला round, feed ramp, barrel extension का पिछला किनारा। 7.62 mm सिक्स सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल। फायर। जब फायरर फायर कंट्रोल सेलेक्टर को सेफ मोड से सेमी ऑटोमेटिक या ऑटोमेटिक मोड पर करके ट्रिगर प्रेस करता है तो ट्रिगर सीयर और हैमर वेंट का मिलाप टूट जाता है, जिससे हैमर आज़ाद होकर फायरिंग पिन रिटेनर पर ठोकर मारता है, जिससे फायरिंग पिन अपने सुराख से निकलकर चैम्बर में दाखिल राउंड के प्राइमर पर चोट मारता है और राउंड फायर हो जाता है। एक्शन फायर का होता है। अनलॉक। फायर हुए राउंड से पैदा हुई गैस बुलेट को आगे बैरल में ढकेलती है। जो ही बुलेट बैरल के अंदर से होते हुए गैस पोर्ट के पास से होकर गुजरता है तो कुछ गैस गैस पोर्ट में चली जाती है, जो कि गैस ट्यूब के जरिए गैस की में दाखिल हो जाती है, जिसके दबाव से बोल्ट कैरियर पीछे की हरकत करता है। बोल्ट कैरियर की इस पीछे की हरकत के दौरान कैरियर बोल्ट को अनलॉक करना शुरू कर देता है। बोल्ट कैरियर की और पीछे की हरकत के दौरान कैरियर बोल्ट को दाहिनी तरफ घुमा देता है, जिससे बोल्ट के लग्स बैरल एक्सटेंशन से अनलॉक हो जाते हैं। एक्शन अनलॉक का होता है। एक्सट्रैक्ट। अनलॉक होने के बाद बोल्ट कैरियर असेंबली की लगातार पीछे की हरकत से हरकत के दौरान बोल्ट फायर्ड केस को थोड़ा सा घुमाव प्रदान करता है, जिससे एक्सट्रैक्टर फायर्ड केस को चैम्बर से पीछे ले आता है। एक्शन एक्सट्रैक्ट का हो जाता है। कॉक। बोल्ट कैरियर असेंबली के पीछे की हरकत के दौरान बोल्ट हैमर के ऊपर से गुजर जाता है, जिससे हैमर स्प्रिंग की ताकत से रिसीवर में नीचे की ओर दब जाता है और इसी दौरान हैमर और डिस्कनेक्टर के वेंट का मिलाप आपस में हो जाता है। एक्शन कॉक का हो जाता है। इजेक्ट। बोल्ट कैरियर असेंबली की और पीछे की हरकत के दौरान एक्सट्रैक्टर फायर्ड केस के रिम को दाहिनी ओर से पकड़ते हुए पीछे की हरकत करता है। इसी दौरान इजेक्टर फायर्ड केस पर बाएँ ओर से आगे की तरफ़ दबाव डालता है, जिससे फायर्ड केस इजेक्टर पोर्ट के रास्ते उछलकर रिसीवर के दाहिने और नीचे गिर जाता है। एक्शन इजेक्ट का हो जाता है। Feed. Action spring recoil buffer assembly housing में सिकुड़ जाता है। जब एक्शन स्प्रिंग अपने तनाव को कम करता है तो बोल्ट कैरियर असेंबली को आगे ढकेलता है। इस दौरान बोल्ट का निचला लग मैगजीन के सिरे वाले राउंड को नीचे से पकड़ता है, जिससे राउंड मैगजीन से निकल जाता है और चैम्बर में आगे की ओर हरकत करता है। एक्शन फ़ीड का होता है। लोड। बोल्ट लॉकिंग लग जब बैरल एक्सटेंशन में आगे की हरकत करते हैं तो इस दौरान इजेक्टर कार्ट्रिज हेड के बाएँ सिरे के बरखिलाफ दबाव डालता है तो इस दौरान एक्सट्रैक्टर कार्ट्रिज केस के रिम पर सवार हो जाता है। एक्शन लोड का होता है। लॉक। बोल्ट कैरियर असेंबली की आगे की हरकत के दौरान बोल्ट और कार्ट्रिज की आगे की हरकत चैम्बर से टकराने पर रुक जाती है, लेकिन बोल्ट कैरियर की हरकत जारी रहती है जब तक कि बोल्ट कैरियर बैरल एक्सटेंशन के पीछे वाले किनारे पर टकरा कर रुक न जाए। बोल्ट कैरियर की आखिरी हरकत के दौरान बोल्ट बोल्ट कैरियर के केम स्लॉट और केम पिन की मदद से बोल्ट बाएँ इतना घूमता है कि बोल्ट के लग्स और बैरल एक्सटेंशन का मिलाप हो जाता है, एक्शन लॉक का हो जाता है। लॉक होने के बाद जब फायरर ट्रिगर को रिलीज़ करता है तो डिस्कनेक्टर और डिस्कनेक्टर सरफेस का मिलाप टूट जाता है और ट्रिगर सीयर और हैमर के वेंट का मिलाप हो जाता है और राइफल दोबारा फायर के लिए तैयार हो जाता है। ये था भाग एक का नमूना, अभी होगा इसी का अभ्यास, पूरे क्लास से अभ्यास कराया जाएगा। भाग दो, नमूना। फौरी इलाज से रोकों को दूर करना और अन्य रोकें। सिक्स सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल में निम्न रोकें पड़ती हैं। मैगजीन की रोक, miss fire, double round feed, body में अटका हुआ राउंड या फायर केस, अन्य रोकें। फौरी इलाज। सुने, यदि ट्रिगर प्रेस करने पर ट्रिगर प्रेस ना हो तो कार्रवाई इस प्रकार करें। सबसे पहले कलमे वाली उंगली ट्रिगर से बाहर करें और बट कंधे का मिलाप तोड़ें। राइफल को बाएँ टर्न करते हुए इजेक्टर पोर्ट के रास्ते चैम्बर और मैगजीन का निरीक्षण करें। यदि यदि देखने में आया बोल्ट पीछे, चैम्बर खाली और मैगजीन खाली तो मैगजीन के रोक समझकर दूर करें। करने का तरीका, मैगजीन कैच को दबाते हुए मैगजीन को उतारें और पहुँच में बंद करें। पहुँच से भरा हुआ मैगजीन लें और मुलायजा करते हुए मैगजीन वे में दाखिल करें। यकीन करें मैगजीन फिट।
चार्जिंग हैंडल को खींचें और पुर्जों को पूरा आगे जाने दें। राइफल को दोबारा फायर में शामिल करें। राइफल ठीक फायर करेगा। इस प्रकार मैगजीन की बदली करके और राइफल को चार्ज करने से मैगजीन की रोक दूर हो जाती है। मिसफायर। इस प्रकार ट्रिगर प्रेस करने पर राइफल फायर ना करे तो रोक को पहचानें। पहचानने का तरीका, कलमे वाली उंगली को ट्रिगर से बाहर करें, बट कंधे का मिलाप तोड़ें, राइफल को बाएँ टर्न करते हुए एजेक्टर पोर्ट के ज़रिए चैम्बर का निरीक्षण करें। देखने में आया बोल्ट कैरियर असेंबली पूरा आगे, हैमर भी पूरा आगे तो मिसफायर का रोक समझकर रोक को दूर करें। करने का तरीका, मैगजीन कैच को दबाते हुए मैगजीन को उतारें और राइफल को दो बार क्लियर करें। पाँव से भरा हुआ मैगजीन लें और मुलायजा करते हुए मैगजीन वे में दाखिल करें। यकीन करें मैगजीन फिट। राइफल को चार्ज करें और फायर में शामिल करें। राइफल ठीक फायर करेगा। राइफल को ज़मीन पर रखें, नीलिंग पोजीशन इख्तियार करें और इजेक्ट हुए राउंड को लें और प्राइमर को चेक करें। यदि प्राइमर पर चोट नहीं तो फायरिंग पिन या फायरिंग पिन स्प्रिंग की बदली करें। मिसफायर होने के कारण फायरिंग पिन का टूट जाना या घिस जाना या फायरिंग पिन स्प्रिंग का लूज होना या टूट जाना। डबल राउंड फ़ीड। इस प्रकार ट्रिगर को प्रेस करने पर ट्रिगर प्रेस ना हो तो रोक को पहचाने, पहचानने का तरीका। सबसे पहले कलमे वाली उंगली ट्रिगर से बाहर करें और बट कंधे का मिलाप तोड़ें। राइफल को बाएँ टर्न करते हुए इजेक्टर पोर्ट से चैम्बर का मुलायजा करें। देखने में आया बोल्ट कैरियर पूरा आगे से थोड़ा पीछे और double round feed. Magazine catch को दबाते हुए मैगजीन को उतारें, राइफल को दो बार क्लियर करें, पहुँच से भरा हुआ मैगजीन लें और मुलायजा करते हुए मैगजीन वे में दाखिल करें। यकीन करें मैगजीन फिट। चार्जिंग हैंडल को खींचते और पुर्जों को पूरा आगे जाने दें और राइफल को फायर में शामिल करें। राइफल ठीक फायर करेगा। राइफल को ज़मीन पर रखें और नीलिंग पोजीशन इख्तियार करें और इजेक्ट हुए राउंड को लें और दूसरी मैगजीन में भर दें। बॉडी में अटका हुआ राउंड या फायर केस। इस प्रकार ट्रिगर को प्रेस करने पर ट्रिगर प्रेस ना हो तो रोक को पहचाने पहचाने का तरीका। सबसे पहले कलमे वाली उंगली ट्रिगर से बाहर करें और बट कंधे का मिलाप तोड़ें। राइफल को बाएँ टर्न करते हुए इजेक्टर पोर्ट से चैम्बर का मुलायजा करें। देखने में आया बोल्ट कैरियर पूरा पीछे से थोड़ा आगे और बॉडी में अटका हुआ राउंड या फायर केस। मैगजीन कैच को दबाते हुए मैगजीन को उतारें और राइफल को दो बार क्लियर करें।
पाउच से भरा हुआ मैगजीन लें और मुलायजा करते हुए मैगजीन वे में दाखिल करें। यकीन करें मैगजीन फिट। चार्जिंग हैंडल को खींचें और पुर्जों को पूरा आगे जाने दें और राइफल को फायर में शामिल करें। राइफल ठीक फायर करेगा। राइफल को ज़मीन पर रखें और नीलिंग पोजीशन इख्तियार करें और इजेक्ट हुए राउंड को लें और दूसरी मैगजीन में भर दें। अन्य रोकें। इस प्रकार ट्रिगर को प्रेस करने पर राइफल फायर करते करते पुर्जों में अलग सी आवाज़ आए तो कार्रवाई अन्य रोक समझकर दूर करें। करने का तरीका, सबसे पहले कलमे वाली उंगली ट्रिगर से बाहर करें और बट कंधे का मिलाप तोड़ें। राइफल को बाएँ टर्न करते हुए इजेक्टर पोर्ट से चैम्बर का मुलायजा करें। देखने में आया बोल्ट कैरियर पूरा आगे, हैमर भी पूरा आगे। मैगजीन कैच को दबाते हुए मैगजीन को उतारें और राइफल को चढ़ा चार्ज करें और सीखे हुए तरीके से राइफल को खोल दें। बोल्ट कैरियर असेंबली से बोल्ट को अलग करें और फायरिंग पिन एक्सट्रैक्टर का मुलायजा करें। यदि इनमें से कोई टूटा हो तो उसकी बदली करें। यदि फायरिंग पिन एक्सट्रैक्टर ठीक हो तो हो सकता है बॉडी चैम्बर की रोक। राइफल को दोनों हाथों से पकड़े पकड़ते हुए बॉडी और चैम्बर का निरीक्षण करें। देखने में आया बॉडी क्लियर, चैम्बर में कटा हुआ केस तो राइफल को जोड़ दें। चार्जिंग हैंडल को खींचें और बोल्ट कैच को लगा दें। क्लीनिंग प्लग को लें। क्लियरिंग प्लग के तीन भाग, बेस, स्लीव्स और सेंटर पिन। यहाँ पर क्लास को खोल कर दिखा दें। बेस और सेंटर पिन को टाइट करें। दाहिने हाथ का अंगूठे और अंगुली की मदद से चैम्बर में दाखिल करें। बोल्ट कैच को दबाते हुए पुर्जों को आगे जाने दें। राइफल को चार्ज करें और बोल्ट कैच को लगा दें। यकीन करें कि क्लियरिंग प्लग के साथ कटा हुआ केस बाहर। अगर समय हो तो अनस्क्रू करें, नहीं तो पहला मौका मिलते ही अनस्क्रू करें। पहुँच से भरा हुआ मैगजीन को लें और मैगजीन का मुलायजा करते हुए मैगजीन वे में दाखिल करें। यकीन करें मैगजीन फिट। चार्जिंग हैंडल को पीछे खींचें और पुर्जों को आगे जाने दें। बट और कंधे का मिलाप करें। दूर स्विच लें और राइफल को फायर में शामिल करें। राइफल ठीक फायर करेगा। चैम्बर में केस कटने के कारण चैम्बर का ज़रूरत से ज़्यादा गर्म हो जाना, कार्ट्रिज केस के मेटल का कमज़ोर होना। अन्य रोग को दूर करने के तरीके में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल सवाल नहीं तो राइफल ठीक फायर करता खाली कर। अभ्यास, ये था भाग ए, भाग दो का नमूना। अभी होगा इसी का अभ्यास। अभ्यास के लिए आदेश इस प्रकार होंगे। राइफल राइफल ठीक फायर करता रुकता के आदेश पर आप फोर इलाज की कार्रवाई में कलमे वाली उंगली को ट्रिगर से बाहर करेंगे और राइफल को बाएँ टर्न करते हुए चैम्बर को चेक करेंगे। मैं मुनासिब रोक का नाम लूँगा, आप रोक को रोक समझकर दूर करेंगे। जैसे कि मैगजीन की रोक के आदेश पर आप मैगजीन की बदली करेंगे। इजेक्ट हुआ राउंड के आदेश पर आप राउंड के प्राइमर को चेक करेंगे। डबल राउंड फ़ीड के आदेश पर आप राइफल को दो बार क्लियर करेंगे। बॉडी में अटका हुआ राउंड या फायर्ड केस के आदेश पर आप राइफल को दो बार क्लियर करके बॉडी को क्लियर करेंगे। अन्य रोक के आदेश पर आप राइफल को खोलकर रोकों को दूर करेंगे। अभ्यास के लिए आदेशों में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल पूरे क्लास से अभ्यास कराया जाएगा। संक्षेप, शुरू शुरू में क्लास की गिनती ग्रुप में बांट किया गया। हथियार और सामान का निरीक्षण क्लास के द्वारा किया गया। बंदोबस्त की कार्रवाई मेरे द्वारा चेक की गई। दोहराई पिछले लेसन से कराया गया। उद्देश्यों को दोहराया गया। सबक से संबंधित सामान को पॉइंटर की मदद से दिखाया गया। सबक तरतीब से चले और क्लास को आसानी से समझ में आए, इसलिए चार भागों में चलाया गया। करेक्शन, दो भागों में चलाया गया। भाग एक, सिक्स सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल। सिक्स सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल की चाल कितने भाग में पूरी होती है? आठ एक्शन में। भाग दो, फॉर इलाज से रोकों को दूर करने का तरीका और अन्य रोकें। चैम्बर में केस कटने के क्या कारण हैं? चैम, चैम्बर का ज़्यादा गर्म होना, राउंड के मेटल का कमज़ोर होना। यहाँ पर लेसन संक्षेप के साथ समाप्त होता है। अभी भी पूरे लेसन में किसी भी स्टूडेंट का कोई सवाल? आपका अगला लेसन सिक्स सात सौ सोलह असॉल्ट राइफल के ट्रिगर मैकेनिज्म के बारे में जानकारी देना, इसे आप पढ़कर आएंगे। धन्यवाद। जय हिंद।